नमस्कार बहुत सौगत है आपका आज हम बात करेंगे काली मिर्च के काली मिर्च एक ऐसी वस्तू है जो धन भी देता है और दुस्मनों का नास भी करता है हर किसी के घर में होता है और जिस घर में काली मिर्च होता है वहां लक्षमी भर भर के रहती है काली मिर्च का कोई अपने ही सत्रू हो जाते हैं और पडोसी तो होते ही हैं अब ऐसा नहीं कि हर कोई सत्रू है अपने भी होते हैं अच्छे भी होते हैं पर अधिकतर लोग जलन ही रखते हैं आपके करियर से आपके परिशनलिटी से आपके खुसाली से जलन रखने वालों को टॉपिक नही क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए आज हम काली मिर्च की बात करेंगे काली मिर्च अगर हम जोतिस की माने तो इससे बहुत सारे प्रियोग किये जाते हैं तोटके किये जाते हैं बहुत सिंपल सी चीज है आपके किचन में होगी और अगर भोजन में इसका प्रियोग करें तो काली मिर्च माननेता है अगर आपके उपर सनीदेब की साहरे साती धहिया परिसान जादा करे आपको तब सनीवार के दिन काले कपड़े में थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़े से सिक्के अगर काले धागे के साहरे बांध कर किसी को दान कर दे या पीपल के नीचे रख दे या किसी मंदिर के सिड़ी पे रख दे तो सनीदेब के प्रकोब से मुक्ती मिलती है तो ये तो सिंपल सा परियोग है इसको आप कर सकते हैं रोजी रोजगार की समस्या भी दूर होगी और जीवन के बहुत सारी परिसानियों से जीवन में टेंसन होते हैं एक को आप ऐसे ऐसे टेंसन होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते अब ऐसे में आप माल लेते हैं आपके बास बहुत सारी टेंसनियों परिसान है क्या करेंगे? बहुत सिंपल काम करना है, सनीवार के साब काली मिर्च के पांच दाने ले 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 अब उनको आप अपने सर से साथ वार वार ले अपने घर में ही यह काम कर ले अब इसको किसी चीज में रखकर कागस बेगरे में आप किसी भी ऐसे अस्थान पर खड़े हो जाए अगर चौरहा है आपके आसपास तो वहां चले जाए या ऐसे अस्था अब आपका फेस पूरव दिसा में होगा वहीं पर खड़े हो जाईए एक एक करके चार काली मिर्ट चारो दिसाओं में फेगने जो पांचवा बच गया है उसको उपर आसमान की तरफ फेके और वापस आ जाए पीछे मुड़कर मत देखिएगा आकस्मी धनलाप के योग बन बहुत सिंपल है देखिए काली मिर्च आपको लेने है साथ या दखिए साथ काली मिर्च अगर सत्रू ज्यादा परिसान करें अपने हों पराए हों कोई भी हों सत्रू सत्रू है एक है हजार है सब का नाम लीजेगा तो आपको साथ काली मिर्च लेना है आप चाहे तो 11 भी लेकर आप साबुत काली मिर्च लेकर ही किसी भारी बस्तू से दबा कर उसको हल्का सा दर्दरा कर ले या पीछ ले अब इसको गाय के कच्छे दूद में मिलाकर किसी भी सनीवार या सोंबार के दिन जाकर सिबलिंग पर अरपीत कर दे भगवान से प्राथना करें कि सत्रों से मुख्ती दिलाईए यकीन मानिए सत्रू सांथ हो जाएंगे तीन सनी बार या तीन सोम बार लगातार कीजेगा बहुत सिंपल है याद रखिए गाय का कच्चा दूद लेना है और काली मिर्च तो यह प्रियोग जब आप कीजेगा तो लगातार नमस्षिभाय का जब करते रहिएगा और बाचित मत कीजेगा प्रियोग करने के समय आप मंदिर में भी जाकर कर सकते हैं घर में भी कर सकते हैं लेकिन अगर मंदिर में करें तो ज़्यादा अच्छा है क्यूंकि वहां पर की गई प्रार्फना कभी ब्रार्फना कभी वह 15 रहाना होगा,amento if you know the जीवन में टेंसन बढ़ गई है परेसानिया बढ़ गई है तब एक सिंपल सा फडियोक करें बहुत सिंपल है आपके उल्जनों को दूर करेगा सत्रों को सांत रखेगा आपके जीवन में अगर कहीं कोई रास्ता नहीं मिल रहा आप दिसा वटक गया है या पिर आप लगता ह लक्ष हीन हो गया है चाहकर भी आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं तब एक सिंपल सा काम कीजिएगा आपको चाहिए होगा थोड़ा एक कागज और वो अगर भूजपत्र हो तो और अच्छा अगर आपके पास भूजपत्र मिल जाता है तुस्से अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता अब इस भूजपत्र पर या नहीं है तो सफेद कागज ले ले जिसमें मैथ बनाया जाता है न जिसमें लाइन डे नहीं होती खीची भी वही वाला लीज़ेगा अब इस पर काजल से या काली के सहारे सत्रू का नाम लिखिए अब लिखलें के बाद थोरा सा सहद उसके उपर लगा दे जहां पर सत्रू का नाम लिखा है न उसके उपर इसके बाद काली मिर्च के साथ दाने रख दे अब इस कागज को जैसे मर्जी वैसे जला दे चाहे तो कागज को जला दे या किसी आग में डाल दे जलती भी आग म यह प्रियोग आपके सत्रूं को आपके जीवन से हमेशा के लिए दूर कर देगा जब आपने सहथ लगाया ना तो इसका मतलब है उसी समय सब खत्म आपके बारे में कुछ वह गलस सोच भी नहीं पाएगा एकदम से सांथ बहुत सिंपल है लेकिन प्रियोग अद्भूत है त कई बार क्या होता है ऐसे लोग सत्रूं होते हैं जिनको आप न छोड़ सकते हैं न पकड़ के रख सकते हैं आप फस चुके हैं अब यहाँ पर जब ज़्यादा परिसानी हो जाए तब एक सिंपल सा काम करें आपको चाहिए होगा पांच काली मिर्च के दाने और गाय का घी अब घी में थोरा सा घी पिघला लें इसमें पांच काली मिर्च के दाने लेने साबूत लेना है किसी डबे में बरतन में लेकर जाएं सिपजी के मंदिर घर में भी कर सकते हैं बाद में इसको उठा कर कई मिट्टे में दबा दीजेगा अब सिबिलिंग पर इस घी में जो म एक लोटा जल अर्पित कर दें नमसिवाय का जब करें और अपने घर आ जाए नंदी के कान में मर्नत जरूर गई हैगा बहुत सिंपल प्रयोग है लेकिन जब आपने घी में मिक्स करके वहाँ पर सिबलिंग पर अर्पित कर दिया तो फिर आपको और कुछ सोचना ही नहीं है सब कुछ सिब जी पे छोड़ दें अब वही सब कुछ करेंगे अगर घर में नकारत्मा गुर्जा बढ़ गई हो घर में परेसानी जादा हो जगड़े लड़ाई बाद विवार टेंस अंधन नहीं बचना बार बार चोट चपेट नगना लगता है जैसे कुछ हो गया है ख जादो घूमते हैं कभी उनको अंदर से अच्छा फेलिंग नहीं आता कहते हैं मनुदास सा लग रहा है तब दो दाने काले मिच उनको दे दें बोलें कि दान से चवाएं और उसके वाद थूख दें अगर किसी भी तरह का कोई नजर दोस होगा किसी तरह कोई तंतर क्रिया होंगी उपरी हवा होगा तो वो निकल जाता है लेकिन उसके पहले एक और बाद सनीवार के दिन सिर्फ सनीदेव की पूजा करने से आपको पूरा फल नहीं मिलेगा क्योंकि उनकी पूजा करने के बाद हनवान जी की पूजा जरूर करें क्योंकि हनवान जी सनीदेव के प्रिशानी बढ़ गई हो तब एक छोटा सा प्रियोग किरना है आपको आप अपने घर में जो सबसे अंधेरा कोना है वहां पर एक सर्सों के तेल का दीपक जलाईए और उसमें साथ आठ दाने काली मिर्च के डाल के रख दीजिए आधा गंटा कम से कम जलने दीजिएगा औ अब एक और एक खास बात आप घर में दियाबाती तो करते ही होंगे आप साम के वक्त जब दियाबाती करते हैं तब एक छोटा सा काम क्या करें वैसे सनीवार की साम एक दीपक पीपल के नीचे जरूर जलाए अगर आप पीपल के नीचे नहीं जला पाते हैं तो घर के फिर पूरे घर में दिखाएगर जब दियाबाती में बाति जले चीतς जलेगए उसके साथ काली मिर्च जलेगा न तो नकारतमक उरजाए साम Two-dayмы जाम की समय दिखतें हैं दो दाने जादा नहीं डालना एक दाने दो डाने डालएये इंद रिल में के पर conoc uy कि वो भी हलका हलका जले और पूरे घर में उसका जब जो एक इसमेल है सेंट है वो उठेगा तो क्या होगा ना नकातमक उर जाएं भागेंगी क्योंकि काली मेर्चे तमाम परिसानियों को समाप्त करता है हम आपसे बिदा लेते हैं जानकारी अच्छी लेगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें हरहर महादेब धन्यूर्ट